So hello everyone, welcome back on my YouTube channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो आपको एग्ज़ाम से पहले पता होनी चाहिए, क्योंकि जो आपका एग्ज़ाम है अब सिर्फ उसमें दो दिन बचे हैं। आज नौ तारीख हो गई है और ग्यारह तारीख को आपका एग्ज़ाम है। तो इस वीडियो के थ्रू आपको सब कुछ पता चल जाएगा किस तरीके का dress code रहने वाला है या फिर जो है एग्ज़ाम का मोड क्या है, इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको क्या-क्या लेने जो लेके जाने हैं, साथ ही में आपको जो है पैनिक नहीं होना है। ये ऑल सब बातें हम क्या है इसमें डिस्कस करने वाले हैं, है ना। तो सबसे पहले मैं बता देती हूँ कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स जो कि इस वीडियो में इंक्लूडेड है। सबसे पहले पेपर को कैसे अटैम्प्ट करना है, उसके बाद है ओ एम आर फिल करने का सही तरीका क्या है, क्योंकि ओ एम आर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और ओ एम आर फिल करना आपको सही से आना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर है पेन आपको खुद को लेकर के जाना है या नहीं जाना है, ये सब आपको इस वीडियो में पता चल जाएगा। dress code क्या रहेगा, timing क्या रहेगा और जो mode of examination है वो क्या है, और कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो आपको अपने साथ लेकर के जाने हैं। ये दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, डॉक्यूमेंट्स वाली और ओ एम आर वाली। तो पूरी वीडियो को एंड तक देखना। साथ ही में ये जो वीडियो है चाहे आप इसको लाइक करें या ना करें, बट शेयर ज़रूर अपने करें अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि उनकी भी क्या है हेल्प होगी, क्योंकि एग्ज़ाम जो है आप सभी को दे करके आना है। तो इस तरह की भावना मत रखना और अपने जो भी फ्रेंड्स हैं उनको भी आप शेयर कर सकते हो, है ना। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है जो पेपर है उसको कैसे अटैम्प्ट करें। पेपर अटैम्प्ट करना जो है आपको एक इजी वे में आपको पेपर अटैम्प्ट करना है। सबसे पहले देखो बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिज़िक्स है। मान लो आपको तीनों सब्जेक्ट अच्छे से आते हैं, पर अगर आप अकॉर्डिंग टू योर टाइम्स देखें, टाइम देखें तो आप क्या है ये तीनों सब्जेक्ट को वेटेज दे सकते हैं। जैसे दो घंटे का एग्ज़ाम होता है आपका और उसमें हंड्रेड क्वेश्चन आपके आते हैं, तो आप क्या है इनको डिवाइड कर सकते हैं कि इतने मिनट में मुझे ये करना है। तो आप अपने अकॉर्डिंग पहले से ही टाइम जो है वो बना करके जाओ कि इस तरीके से मेरे को करना है। जैसे आपको पता है बायोलॉजी में थर्टी थ्री क्वेश्चंस आते हैं, बायोलॉजी में थर्टी फोर आते हैं, केमिस्ट्री में थर्टी थ्री आते हैं और फिजिक्स में भी क्या है थर्टी थ्री क्वेश्चंस आते हैं। तो आप मान के चलो कि आपको हर सब्जेक्ट को लगभग तीस मिनट देने हैं। वो एक दो मिनट ऊपर हो सकते हैं, एक दो मिनट नीचे हो सकते हैं। लगभग हर हर सब्जेक्ट को आपको क्या करना है, तीस मिनट मान के चलना है। अगर आपके आखिरी में कुछ बीस पच्चीस मिनट बचते भी हैं या फिर पंद्रह मिनट भी बचते हैं तो वो बहुत इम्पोर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि अगर आपका टाइम बच रहा है, क्योंकि आपको ओ एम आर भी भरनी है ना। अब ऐसे तो है नहीं कि आप जो है एक क्वेश्चन करा ओ एम आर भर दी, दो क्वेश्चन करे ओ एम आर भर दी, ऐसे नहीं करना है। एक साथ में आप एक जैसे वे कर सकते हो, पहले बायोलॉजी के क्वेश्चंस कर रहे हो तो उसकी ओ एम आर भर दो, इस तरीके से आप कर सकते हो। ओ एम आर का पैटर्न मैं अभी आपको बता दूँगी अच्छे से। उससे पहले मैं आपको बता रही हूँ कि टाइम आप कैसे मैनेज कर लेना। तीस मिनट में मान लो आपको हर एक सेक्शन जो है वो करके आना है ना, चाहे फिज़िक्स हो, केमिस्ट्री और बायोलॉजी हो। अब बात करते हैं सबसे पहले कौन सा जो है अटैम्प्ट करें, बायोलॉजी का करें, फिज़िक्स का करें या केमिस्ट्री का करें। चाहे आप कितने भी अच्छे स्टूडेंट हो फिज़िक्स में, केमिस्ट्री में, चाहे आपको कितना मतलब सारे सब्जेक्ट अच्छे से आते हो, है ना, लेकिन आपको मोस्टली अगर अकॉर्डिंग टू मी देखें तो आपको सबसे पहले बायोलॉजी करनी चाहिए, क्योंकि बायोलॉजी के अंदर जो क्वेश्चन है आपको डायरेक्ट याद वाले क्वेश्चन होते हैं, है ना। उसमें सिर्फ आपको जल्दी जल्दी टिक करना होता है। इसमें कई बार ये क्या होता है, कैलकुलेशन कर सकते हैं, आपको दिमाग लगाना पड़ सकता है। इसमें तो आपको जो है पढ़ा हुआ है उसके अकॉर्डिंग एन सी ई आर टी में से डायरेक्ट क्वेश्चन आएंगे, तो ये आप जल्दी कर सकते हो। तो इसकी वजह से आपका जो टाइम यूटिलाइजेशन है वो अच्छे से हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको बायोलॉजी करना चाहिए, उसके बाद फिजिक्स केमिस्ट्री आपके ऊपर चॉइस करता है। मोस्टली स्टूडेंट केमिस्ट्री को ही अटैम्प्ट करते हैं, सबसे पहले प्रेफर करते हैं फिजिक्स से पहले। तो मे भी आप फिजिक्स या केमिस्ट्री दोनों में से कोई भी कर सकते हो, लेकिन मैंने जो है अपने एग्जाम में सबसे पहले बायोलॉजी करी थी, देन केमिस्ट्री करी थी एंड देन फिजिक्स करी थी, क्योंकि फिजिक्स में कई बार कुछ ऐसे न्यूमेरिकल्स होते हैं, डायमेंशंस निकालने होते हैं, तो हमको क्या है थोड़ा टाइम लग सकता है। तो हम हमारा जो टाइम है वो केमिस्ट्री को पहले दे सकते हैं, क्योंकि मोस्टली केमिस्ट्री में भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो हमें ज़्यादा ध्यान में होते हैं और उसको हम जल्दी जल्दी कर सकते हैं ना। तो फिज़िक्स क्या है आप लास्ट में भी कर सकते हो। तो ये हो गया आपका जो पैटर्न है, आप किस तरीके से इसको अटैम्प्ट करके आएँ। सबसे पहले biology, then chemistry and then physics, according to my preference मैंने बताया है। आपको वैसे अच्छा लगे आप वैसे कर सकते हो, बट एज ए आपको अच्छे जो सलाह है वो मैं दे रही हूँ यहाँ पर, ओके। तो बायोलॉजी के क्वेश्चंस मैंने आपको बता दिए थर्टी फोर आने वाले, तो लगभग तीस मिनट में आप सभी सब जो भी सभी सब्जेक्ट्स हैं उसको करने की कोशिश करना। और ये जो है आप टाइम यूटिलाइजेशन मान के चलना, क्योंकि आपका जो अगर आप तीस मिनट इसको दोगे, तीस मिनट इसको दोगे, तीस मिनट इसको दोगे, तो आपका जो पेपर है वो लगभग वन एंड हाफ आवर में कंप्लीट हो जाएगा। आपके पास कितने घंटे होंगे, दो घंटे होंगे। तो एक से एक से डेढ़ घंटे में आपका पेपर ख़त्म हो जाना चाहिए, क्योंकि आपको ओ एम आर फिल भी करनी है, उसमें आपको थोड़ा टाइम लगेगा। तो ये मैंने आपको बता दिया कि पेपर को अटैम्प्ट कैसे करना है। पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना, जो भी आपको आ रहा है। और ये बात हमेशा याद रखना, कोई भी क्वेश्चन है मान लो आपको आ नहीं रहा है ना, तो एक बार आप उस क्वेश्चन पे ना क्वेश्चन पेपर में ऐसे गोला कर लेना और बाद में उसको ध्यान से देख लेना। इसीलिए मैंने आपको कहा है कि आपका जो डेढ़ घंटे में जो पूरा जो भी क्वेश्चन है सारे सेक्शंस कंप्लीट हो जाने चाहिए, ताकि आपको कुछ ना आए उसको आपको बाद में भी तो उस पर ध्यान देना होगा ना, इसीलिए। तो आप ऐसे अगर फॉलो करोगे तो आपको अच्छा जो है रिज़ल्ट मिलेगा एग्ज़ाम में।
दूसरा है ओ एम आर फिल करने का सही तरीका क्या है। अब जैसे आप मान लो, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया है, ओ एम आर जो होती है वो बहुत ज़्यादा मेन है। इसके अंदर आपने एक बार अगर कोई गोला कर दिया है, ओ एम आर फिल कर दी है, तो वापस उसको चेंज नहीं कर पाओगे। तो आपका जो एग्जैक्ट आंसर है वो आप पहले से ही आपको ध्यान में होना चाहिए कि हाँ इसका आंसर मैंने यही करना है। तो आप फुल कॉन्फिडेंस होनी चाहिए उस क्वेश्चन पर। अगर आप कॉन्फिडेंस नहीं हो, मान लो कोई क्वेश्चन ऐसा होता है ना कि हम कॉन्फिडेंस नहीं है, दो दो ऑप्शंस के बीच में कन्फ्यूज़न है, तो आप एक बार उसको छोड़ देना और है ना पेपर के लास्ट में लिख लेना, या तो कि मेरे को वन नंबर क्वेश्चन नहीं आता, टू नंबर नहीं आता, फिफ्टीन नंबर नहीं आता, थर्टी नंबर नहीं आता। इस तरीके के क्वेश्चंस आप पेपर के पीछे भी लिख सकते हो या फिर फ्रंट पेज पे आप लिख लेना, है ना। ऐसे क्वेश्चन पे गोला भी कर सकते हो। मान लो ये एक नंबर क्वेश्चन है, आपने इसके ऊपर सर्किल कर लिया, आपको आता नहीं है, तो आपको पेपर में ढूँढने में थोड़ी मुश्किल हो सकती है, क्योंकि पेपर में आपके सौ क्वेश्चन है तो आप भूल सकते हो कि आपने कौन सा क्वेश्चन नहीं करा है। तो आप क्या है, एक पेज के नीचे ऐसे छोटा छोटा लिख लेना कि एक नंबर नहीं करा, दो नंबर क्वेश्चन नहीं करा, तीस नंबर नहीं करा, सेवेंटी फाइव नंबर नहीं करा, तो आपको आसानी होगी। रही बात ओ एम आर की, तो ओ एम आर में सब कुछ अच्छे से कर कर आना है। ओ एम आर बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको अपना जो भी एडमिट कार्ड पे रोल नंबर लिखा हुआ है वो अच्छे से लिख कर आना है, अपना नाम अच्छे से लिख कर के आना है। इसमें चाहे आप एक दो मिनट एक्स्ट्रा ले लो, लेकिन जो आपका एग्जैक्ट रोल नंबर है अच्छे से उसको लिख कर आना। यहाँ पर जो फ़ोटोज़ आपको दी, आप जो साथ में लेके जाते हो वो यहाँ पे चिपकाई जाती है। उसके बाद है आपका, जैसे ये ओ एम आर है उसमें आपके ऑप्शंस होते हैं। मान लो मैं इसको थोड़ा यहाँ पे लिख लेती हूँ, जैसे यहाँ पे हम इसको सर्कल को यूज़ कर लेते हैं, ये सर्कल, ये सर्कल, ये सर्कल और एक यहाँ पे बना लेते हैं थोड़ा छोटा। अब इसको फिल करने का जो सही तरीका है वो आपको आना चाहिए। कुछ बच्चे क्या कर देते हैं ओ एम आर में जो फर्स्ट टाइम दे रहे हैं उन्हें पता नहीं है, वो ऐसे भी कर देते हैं, तो ऐसे टिक नहीं करके आने, ये गलत माने जाएंगे। या फिर कुछ बच्चे इसको छोटा सा भर के आ जाते हैं कि हाँ भाई ये इसका आंसर है, तो जो मशीन जो चेक करती है आपकी ओ एम आर वो उसको सही से चेक नहीं कर पाती। तो ये जो तरीका है ये दोनों ही गलत तरीके हैं। आपको क्या करना है, जो भी क्वेश्चन आता है आपको उसको अच्छे से लिख करके आना होता है। जैसे ये वाला हमने यूज़ किया पेन, और इसको यहाँ पर एकदम ऐसे फिल करके आना है कि जो पूरा सर्किल है उसको क्या है भर देना है। अब जैसे मान लो मैंने यहाँ बीच में इसमें जगह छोड़ दी, तो ये आपको नहीं करना है। एग्जैक्टली पूरा जो आपका होना चाहिए फिल, वो गोले में फिल कर देना है। इसमें हम कर नहीं पाते हैं क्योंकि यहाँ पे स्क्रीन पे लिखना पड़ता है। आप हम समझ गए होंगे, पूरे गोले को फिल करके आना है आपको, है ना। तो ये आपका हो गया ओ एम आर फिल करने का सही तरीका।
दूसरा हम बात करें अगर इसी में कई बच्चे क्या करते हैं मतलब गोले से बाहर भी निकालते थे। जैसे मैंने अभी यहाँ निकाला गोले से बाहर तो ये आपको नहीं करके आना। एग्जैक्टली उस गोले को फिल करके आना है, ज़्यादा बाहर भी नहीं निकालना है। क्योंकि कई बार क्या होता है, कोई मशीन में गड़बड़ी हो जाए तो वो आपका वो आंसर चेक नहीं करेगी तो आपके लिए एक नंबर चला जाएगा। तो वो बहुत बड़ी बात होती है, एक नंबर से तो बहुत ज़्यादा रैंक आगे पीछे हो जाती है। जो ड्रीम कॉलेज एक नंबर की वजह से आपको नहीं मिल पाएगा तो ये हमेशा ध्यान में रखना आप, है ना। उसके बाद हम बात करते हैं पेन लेकर के जाना है या नहीं लेकर के जाना। तो पेन जो है वो लेकर खुद से ही जाना होता है। नीट के एग्ज़ाम में तो पेन जो है वो वहीं से मिलता है, लेकिन नहीं R H S entrance exam में आपको क्या है, अपना खुद का पेन लेकर के जाना है, जो कि इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस में बताया गया था कि जो है ब्लैक पेन होना चाहिए आपका, जो कि बॉल पेन होते हैं वो ही आपको लेके जाना है। जेल पेन नहीं लेके जाना, पेंसिल वगैरह कुछ नहीं लेके जाना, सिर्फ एक ब्लैक पेन आपको आप अपने साथ में कैरी कर सकते हो, ठीक है। Then what is dress code. अभी dress code की बात मैंने पहले भी करी थी, तो आप क्या है, जैसे फीमेल्स और मेल्स के लिए मैंने अलग-अलग वीडियो भी बनाई है पूरी अच्छे से, उसी वीडियो में दोनों के लिए बताया फीमेल को और मेल को किस तरीके से जो है अपने dress code रखना चाहिए, तो आप वो वाली वीडियो देख सकते हो। मैं यहाँ पे शॉर्ट में समझा देती हूँ। फीमेल जो है वो लोअर टी शर्ट्स पहन सकती है, जीन्स वगैरह अलाउड नहीं होगी। और फीमेल जो है जो सलवार कुर्ती वगैरह पहनती है तो वो भी पहन सकती है, बट ऐसे देखना कि जो ज़्यादा फैशनेबल नहीं होनी चाहिए, ठीक है, फैशनेबल नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा उस पर बटन नहीं होने चाहिए। और, और एक और इम्पोर्टेंट बात कि जो फीमेल्स हैं जो जूतीज़ वगैरह पहनती है तो आप वो मत पहनना। कुछ कल मेरे को पूछ रहे थे स्टूडेंट्स, तो जूती वगैरह जो है शूज़ वगैरह ये दोनों को ही नहीं पहनना, मेल को भी और फीमेल को भी। उनको क्या करना है, आप अपने स्लीपर्स पहन सकते हो जो फ्लैट स्लीपर्स होती है, और सैंडल जो आते हैं जिनकी हील नहीं होती वो वाले सिंपल सैंडल पहन सकते हो। ऐसा नहीं है आप बहुत ज़्यादा फैशनेबल या हाई हील्स पहन के चले जाओ, तो ऐसा आपको नहीं करना है, ठीक है। और कोई जैसे कस्टम्स वाले हैं, बुरखा वगैरह जो भी आपके रिलीजन में है जैसे कि, तो वो जो है वो डिपेंड करेगा सेंटर पे कि वो आपको बुरखे में अलाउ करते हैं या नहीं करते। तो आप अपना जो है एक्स्ट्रा जो भी कपड़े हैं वो आपके साथ होने चाहिए, है ना। और मेल के लिए मैंने बता दिया था जो भी सिख वाले लोग हैं, जैसे कि जो सिख पर्सन है ना, वो अपनी टर्बन जो है पहन सकते हैं। उनके रिलीजन जो कस्टम्स को, जो उनके कस्टम्स हैं ना, तो उसके अकॉर्डिंग वो जो है वो उसको लगा के जा सकते हैं, इनमें कोई इशू नहीं आएगा। और अपने आपको भी लोअर टी शर्ट्स वगैरह पहन के जाना है। अब जो टी शर्ट्स होती हैं वो टी शर्ट उसमें ज़्यादा बटन नहीं होने चाहिए, सिंपल होनी चाहिए। और शर्ट जो है वो अलाउ नहीं है, अगर आप शर्ट पहन के जाते हो हाफ स्लीव या फुल स्लीव, ये ज़्यादा अलाउ नहीं है।
तो आप ऐसे जो है हाफ स्लीव्स की शर्ट्स ही कैरी करो तो वो आपके लिए टी शर्ट्स तो वो आपके लिए सूटेबल है। लोअर टी शर्ट हो गया आपका, ट्रैक पैंट्स वगैरह और ये सब जो है जीन्स वगैरह ये अलाउड नहीं है, कोई वॉच वगैरह नहीं लेके जानी है। तो ये सब मैंने आपको पहले बता दिया था। सिंपल आप लाइट कपड़े जो है अपने साथ कैरी करो, ठीक है। तो ये है आपका dress code. उसके बाद है timing kya rahega. टाइम आपको पता है, टाइम जो है दोपहर में दो, ए, दो घंटे का है टाइम, तो एक से लेकर के तीन बजे तक का आपका जो है टाइम रहेगा। तो मेरे अकॉर्डिंग आप क्या करो, अब जैसे इंस्ट्रक्शंस में लिखा है आपको एक घंटे पहले सेंटर पे पहुंचना है, मतलब आपको बारह बजे जो है सेंटर पे पहुँच जाना है, एंट्री स्टार्ट हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, आप अपने सेंटर पे एक घंटे पहले ना पहुंच के थोड़ा जल्दी पहुंचना, क्योंकि आप है ना एग्ज़ाम देने जा रहे हो और एग्ज़ाम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर एक बार किसी भी गलती के कारण छूट जाएगा ना तो वो बहुत भारी नुकसान हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है वेदर अच्छा नहीं है, रोज़ बारिश आ रही है इन दिनों बहुत ज़्यादा। तो हो सकता है आप क्या है डिले हो जाए, ट्रांसपोर्टेशन डिले हो जाए, आपकी बस डिले हो जाए, ट्रेन डिले हो जाए। तो इसकी वजह से आप क्या है अपना जो सामान है या फिर जहाँ पर भी आप आ रहे हैं, आपका जो भी सेंटर है उस पर आप एक घंटे से भी थोड़ा पहले पहुँचे, है ना। एक घंटे तो आपका एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पहले पहुँचना ही है, पर उससे भी थोड़ा आप पहले पहुँच जाएँ। आपका जो मौसम है वो सही हो, हो या ना हो ये हमें नहीं पता है, इसीलिए आप क्या है अपने अकॉर्डिंग टू सिचुएशन आप देख लो और उसी अकॉर्डिंग आप क्या है अपने सेंटर पे जल्दी पहुँच जाना, ताकि आपको कोई परेशानी या दिक्कत ना हो उसके बाद में। और एक बात मैंने आप, आपको यहाँ बताई नहीं कि जो फीमेल्स है आपको उसमें से कोई भी ऑर्नामेंट्स है या ब्रेसलेट्स है, ईयर पिन, नोज़ पिन या फिर हेयर बैंड्स, क्लिप्स वगैरह ये सब नहीं लगा के जानी है, ओके। फिर timing मैंने आपको बता दिया, ये थोड़ी देर पहले पहुंच जाना। एग्ज़ाम मोड आपको पता ही है ऑफलाइन होता है, पेपर पेन होता है ना। उसके बाद है आपके कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो आपको फॉलो करने हैं, कुछ डॉक् तो ये है कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो आपको फॉलो करने हैं, ठीक है। तो हमेशा याद रखना कोई negative marking तो एग्ज़ाम में होने नहीं वाली है, तो सभी क्वेश्चंस आपको हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन करके आने हैं। जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है उस पर इस तरीके से तुक्का लगा करके आना कि इसका क्वेश्चन एग्जैक्टली उससे मिलता रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कुछ भी क्वेश्चन में तुक्का लगाना भी अच्छे तरीके से आना चाहिए। आप तुक्का लगा रहे हो कोई भी क्वेश्चन में तो ऐसा नहीं है कि भाई जो मर्जी आया ए बी सी डी ऐसे करा, ए बी सी डी ऐसे वन टू थ्री, कुछ बच्चे सिली मिस्टेक्स करते हैं ना, उसी तरीके से आपको नहीं करनी है वो। आपको एग्जैक्टली सोचना है कि अच्छा हमें आ तो नहीं रहा है, बट सोचो, दिमाग लगाओ उस क्वेश्चन में, और हो सकता है आपका क्वेश्चन वो सही हो जाए, तो उस तरीके से उसको करके आना।
और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एग्ज़ाम से एक घंटे पहले पहुंच जाना और कोई भी कैंडिडेट को जो है अलाउ नहीं किया जाएगा after the examination have started. तो एग्ज़ाम अगर स्टार्ट हो जाता है तो उसके बाद एंट्री नहीं होगी, तो टाइम से पहुंच जाना। और जितने भी कैंडिडेट है वो shall not be allowed to appear in without admit card. अगर आप एडमिट कार्ड नहीं लेकर आ रहे, वैलिड फ़ोटो आईडी नहीं लेकर आ रहे, पैन कार्ड हो चाहे आधार कार्ड हो चाहे मार्कशीट हो आपकी, अगर आप वो नहीं लेकर आएंगे तो एग्ज़ाम में आपको एंट्री नहीं मिलेगी। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है पहली कि आपको जो है अपना एडमिट कार्ड लेकर के आना है। एडमिट कार्ड और साथ ही में आपको कुछ पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़ भी लानी है। लगभग तीन चार फ़ोटो आप एक साथ अपने साथ कैरी कर सकते हो। मान लो कोई आपकी फ़ोटो है वो मिसप्लेस हो जाए या कुछ भी हो जाए तो आपको तीन चार फ़ोटो अपने साथ रखनी है जो आपने फॉर्म में फिल करी थी, ठीक है, जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो होती हैं। और दूसरा आपको एक साथ ही में वैलिड आईडी प्रूफ भी रखना है, चाहे वो आपका आधार कार्ड हो, एडमिट कार्ड हो जो भी टेंथ ट्वेल्थ का है, या मार्कशीट हो टेंथ ट्वेल्थ की, या फिर पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, ये सब आपकी जो है एक फ़ोटो आईडी प्रूफ होती है आपकी वैलिड, वो आपको लेकर के जाना है। और मान लो कोई स्टूडेंट है जो मेरे को बोलते रहते हैं मैम आधार कार्ड में जो हमारी डे, डेट है बर्थ की, ठीक है, सॉरी, जो आधार कार्ड में जो हमारी डीओबी है, है ना, वो क्या है हमारी अलग है, और हमारी जो पेपर में हमने जो फिल किया है फॉर्म में, एप्लीकेशन फॉर्म में, वो सब हमारी अलग है। तो आप ऐसा नहीं करना अपना आधार कार्ड लेके चल जाओ, आप जो है अपना जो भी मार्कशीट है वो लेकर जा सकते हो। कोई ऐसे नहीं है कि आधार कार्ड ही लेकर जाना ज़रूरी है, ठीक है, तो ये याद रख लेना। उसके बाद है आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले ही पहुंच जाना है, ये तो मैंने आपको बता दिया। जो एम आर शीट होती है उसको आपको ब्लैक पेन से लिखना है, ठीक है, ब्लैक बॉल पेन होना चाहिए आपका, और आपको अच्छे से ये जो सारी चीज़ें हैं वो आपके साथ में होनी चाहिए at the time of exam. और ओ एम आर शीट को अच्छे से फिल करना है, कोई उसमें गलती नहीं करनी है। और लास्ट पॉइंट इसके अंदर था कि जो भी आपका आ, आ, हमने बताया था जो भी आ, वो आईडी है जो कि आपको फॉर्म में फिल करनी है वो आप वही लिखोगे जो आईडी आप अपने साथ लेकर के जा रहे हो, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। सो, ये थे आपके जो भी इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं जो भी आपको फॉलो करने हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं, और ये आप हमेशा याद रख लेना। तीन चीज़ें तो इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले आपको जो है एडमिट कार्ड अपने साथ में रखना है, साथ ही में आपकी एक वैलिड आईडी रखनी है, पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो रख लेनी है और ब्लैक पेन रख लेना है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये तीनों आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो ये जो है इस वीडियो में हमने अच्छे से सब कुछ जो है वो क्लियरली एग्जामिनेशन पॉइंट पर क्या-क्या चीज़ें चाहिए हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है, पेपर कैसे लिखना है, पेन लेके जाना है नहीं जाना, timing kya rahegi, mode of examination क्या है, ये सब कुछ हमने डिस्कस कर लिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, dress code की भी मैंने बता दी, वीडियो अगर अच्छी लगी है so please like, subscribe and share my YouTube channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.